हेलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर शादाप आप सभी लोगों का अपने चैनल हेल्थ नॉलिज चैनल में बहुत स्वागत करता हूँ आज हम वीडियो बना रहे हैं बाल जड़ना सिर के बाल जड़ना बहुत से लोगों के सिर के बाल जड़ते रहते हैं और अगर हम उनकी केर न यूतियों के लेडिज के जेंट्स के यहां तक के 20 साल की उमर में भी इस तरह के लक्षन देखे जा रहे हैं जिन में बालों का जड़ना आम पाया जा रहा है उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं एक कारण जैनेटिक्स भी होता है खांदानी अगर खांदानी बाल जड़ र रहते हैं आज हम आपको इसके आप कैसे इसको ठीक कर सकते हमने बालों को जड़ने से कैसे रोक सकते हैं या अगर आपके बाल जड़ गये हैं गंजापन आ रहा है या आ गया है और दो साल के बीच में अगर दो साल हो गए हैं आपको बाल उड़ते हुए जड़ते हुए य और हमें feedback भी दे और चली शुरू करते हैं बाल जड़ना एक common problem है आजगी rate में और वैसे इससे कोई नुकसान नहीं होता लेकिन शारिदिक सुंदरता को ये खराब कर देता है अगर आपके बहुत सारे बाल जड़ने लगते हैं बाल सब लोगों के जड़ते हैं और लेकिन ब follicles हैं उनमें से एक follicle से तीन बाल बाहर निकलते हैं और जब ये बाल नहीं बनते इनको proper portion नहीं मिलता जिसकी वजासे बाल जड़ने लगते हैं और नए बाल नहीं आ पाते यही कारण होता है कि आपके बाल जड़ने लगते हैं बहुत जादा शैंपू करने से बहुत होते हैं उनहीं के दुआरा ही बालों का जो बालों का जड़ना बहुत आम हो जाता है तो किसी भी तरह के जैल से इस तरह के चीजों से आप जरूर परहेज करें अगर आपके बाल जड़ रहे हैं तो भी और अगर आपके बाल जड़े नहीं हैं तो भी तो बात करते हैं ले भी करते हैं तक बार और आपके बाल आजातों में आ जाते हैं और फिर आप आप चिंतित भी होने लगते हैं से भाइए करते हैं दवाइया एसर नहीं करती है निकरती आप sociedade doctor's के पास जाते हैं वह को शैंपू और बहुत सारी लगाने के लिए धो के लिए बहुत सारी दवाईया दे देते हैं खाने के लिए लेकिन आप ठक हार कर बैठ जाते हैं कोई उसका सल्यूशन नहीं निकलता तो हमें पैठिंग में बहुत अच्छी अच्छी दवाईया हैं जिनके परियोग से आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे कर आपके बाल जड लने लगेंगे कंटिन्यू कई महिनतों का आपको यह दवाई लेनी है कम से कम 4-5 महिने या 6 महिने भी आप इस दवाई को ले सकते हैं तो चलिए मैं आपको पहले लगाने वाली दवाई बताता हूं हमेपैठिक में बहुत अच्छी दवाई है बालों के लिए जिसका नाम आपके कुछ बूंदों को हलके हलके मसाज करें अपने सिर में और आप देखेंगे एक दो हफते में आपका डेंडर भी दूर हो जाएगा और आपकी वहां पर जहां पर बाल नहीं है तो धीरे धीरे हलका हलका रुवा आने लगेगा और फिर वो बाल बड़े होते चले जा साबून का कम से कम इस्तेमाल करें हफ़ते में एक बार यसके आलावा आप सरसों का तीलकी मसाज कर सकते हैं जादातेज मसाज ना करें उससे बाल जड़ जाते हैं बहुत जादा बाल एकमार में झाल yearly करें जब तक आपके बाल अच्छे नहीं आ जाते टो recycled मैंडिसम मैंने से आप इसको वहां पर लगाएं और आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे कुछ ही हफतों के दौरान चार से पांच हफते में आप देखेंगे हलका हलका रुआ आने लगाए आपके सिर में तो यह अप लगाते रहें उसके लावा एक खाने की मैं आपको दवाई बता आपके जड़ना बंध हो जाएंगे और आपके नए बाल निकलने लगेंगे तो दो दवाई मैंने आपको बताई हैं उसके लावा एक दवाई में आपको ऐसे बता देता हूं जो उन लोगों के लिए खास कर है जिन लोगों के बाल जैनेटिक्स खांदानी प्रॉब्लम मे ही हैं अरर यह आपका हिस्सा है आपके असरपर बालों का न को क्रुच तक और में जो दवाई बता रहा हूं जो मैंने बाल जड़ने लगे हैं जिनको खांदान में के फादर ग्रेंड पेरेंट्स और उनको पूर्वजों को भी बाल जड़ने की प्रॉब्लम थी उनके लिए बहुत अच्छी थूजा ऑक्षिदेंटल इस बहुत अच्छी दवाई है बहुत इसके फाइदे हैं और इसको हम अग लोगों के लिए दिन में तीन बार पाशपाश बूदे और जगरंडी मदर टिंक्चर आपको लगाना है सिर्फ दिन में एक बार सोने से पहले थूजा अक्षिदेंटल इस दिन में आपको एक ही बार लेनी है दो बून सुभा को आप जीपे डालेंगे उन लोगों के झार अचुिए अधिए लिएुटन अपको आपको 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 आपको